गाइस रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और दिल्ली कैपिटल के बीच इस आईपीएल का जो 62 मैच खेला जाएगा, मतलब गाइस आरसीबी वर्सेस डीसी के बीच जो आज का मैच होने वाला है उसके बारे में गाइस मैं आपको इस वीडियो में डिटेल प्रेडिक्शन देने वाला हूं। गाइस आपको बता दूं ये वाला मैच रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के होम ग्राउंड पे खेला जाएगा, मतलब चिन्ना स्वामी स्टेडियम गाइस बेंगलुरु में आज का मैच होने वाला है। अब ये वाला मैच गाइस दोनों ही टीमों के लिए डू एंड डाई सिचुएशन वाला मैच है। जो भी team गाइस ये वाला मैच जीत हार जाएगी, मान लीजिए आरसीबी ये वाला मैच हार जाती है तो वो तो सीधा डिस्क्वालीफाई हो जाएगी। दिल्ली कैपिटल भी गाइस अगर इस मैच को हार जाती है तो बहुत कम chance हो जाएंगे कि डीसीबी इस आईपीएल 2024 में टॉप चार में जगह बना पाए। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि आज के मैच में गाइस ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए कौन-कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और आज के मैच का पिच कैसा होगा और किसको कप्तान वाइस कप्तान बनाए, ये सारी चीजें गाइस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, इसलिए कंप्लीट वीडियो आपको लास्ट तक देखना है। गाइस उससे पहले गाइस आज के मैच की मैं आपको प्रेडिक्शन दूं, उससे पहले गाइस आपको बता दूं आरसीबी वर्सेस डीसी के बीच गाइस जो आज के मैच के team prediction मैं देने वाला हूं, इसमें गाइस कुछ प्लेयर है, इनको आप अपनी team में आज के मैच में स्पेशल फोकस देके चलना। कौन कौन से प्लेयर है, सबसे पहले तो बता दिया विराट कोहली। देखिए गाइस चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में ये मैच हो रहा है और यहाँ पे विराट कोहली का बल्ला काफी चलता है, तो ये आज के मैच का पंट प्लेयर बन सकता है। दूसरा प्लेयर है गाइस फाफ डु प्लेसिस, जो कि आरसीबी team के कप्तान है, इनका रिकॉर्ड भी गाइस चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में बहुत अच्छा रहता है। तीसरे प्लेयर है guys Jake Fraser. Chinnaswamy stadium Bengaluru का गाइस जो पिच है ना वो काफी ज्यादा बैटिंग सपोर्टिव रहता है और जैक फ्रेजर गाइस जिस तरीके से बैटिंग कर रहा है ना, मुझे आज के मैच का पंट प्लेयर लग रहा है। और सबसे बड़ी चीज बताऊं, खलील अहमद गाइस आज के मैच में इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है, क्योंकि खलील अहमद का आरसीबी के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है और इस मैदान पे भी अच्छा है। और पांचवें पिक है मोहम्मद सिराज। तो ये पांच प्लेयर गाइस कहीं ना कहीं आज के मैच के पंट प्लेयर बन सकते हैं। तो गाइस सबसे बड़ा प्रश्न है कि अगर अपन इन पांच प्लेयर को अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की team में रखते हैं तो बाकी के छह प्लेयर गाइस कौन से होने वाले हैं वो अपन इस वीडियो में आगे बात करने वाले हैं। साथ में गाइस मैं आपको इसी वीडियो में आरसीबी वर्सेस डीसी के बीच जब भी मैच हुआ है ना, तब कौन-कौन से प्लेयर्स ने अच्छा किया है तो उनका हेड टू हेड स्टैट्स बता दूंगा, और साथ में चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में कौन से प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है वो भी आपको बता दूंगा। और गाइज अपन इस वीडियो में भी गाइज आप लोगों के लिए एक स्पेशल टारगेट मैं लेके आया हूं। इस वीडियो पे गाइज लाइक का टारगेट है पंद्रह हजार लाइक्स का।
और गाइज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, कोई जरूरी नहीं है आप पंद्रह हजार लाइक का टारगेट कंप्लीट कराएं, बट गाइज आपको मैं दिल से बोलता हूं एक लाइक भाई की मेहनत के लिए पक्का से कर देना, क्योंकि गाइज जो अपना मिशन है ना कि जो आईपीएल के मैचेस बचे हुए सब में अपन विनिंग करेंगे और वर्ल्ड कप में भी अच्छी विनिंग करेंगे, इसलिए गाइज आपको पक्का से लाइक कर देना है। और जो भी गाइज इस वीडियो को लाइक करेगा, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटे दबा के ऑल प्रेस करेगा और साथ में इस वीडियो को पूरा वॉच करेगा, वो दस हजार विन कर सकता है। मतलब गाइज वीडियो पे लाइक, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और कंप्लीट वीडियो वॉच करके भी आप विन कर सकते हो। बट गाइज मैं आपको एक चीज जरूर बोलूंगा, लाइक आपको गिव अवे के लिए नहीं करना, लाइक आपको करना है एक अच्छी विनिंग के लिए, अच्छी इंफॉर्मेशन के लिए। और इस यूट्यूब चैनल को भी पक्का से सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के घंटे दबा के ऑल प्रेस कर देना। अब गाइस बात आती है RCB vs DC की, आज के मैच में क्या प्लेइंग इलेवन होने वाली है। तो गाइस रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की अगर मैं प्लेइंग इलेवन की बात करूं तो विराट कोहली के साथ Faf du Plessis guys open करने वाले हैं। इसके बाद विल जैक्स आएंगे, Rajat Patidar, Cameron Green, Dinesh Karthik, Mahipal Lomror, Swapnil Singh, Karan Sharma, Mohammed Siraj, Lockie Ferguson, Yash Dayal. अब मुझे आज के मैच में गाइस ऐसा लग रहा है कि लोकी फर्ग्यूसन की जगह वापस से ये मैक्सवेल को बुला सकते हैं या फिर रीसी टोपले को बुला सकते हैं। इसके अलावा गाइस सबसे बड़ा जो कंफ्यूजिंग वाला पार्ट है कि विल जैक्स अभी दो मैचों से कुछ खास कर नहीं रहा, तो इसको आज के मैच में रखें या नहीं रखें। इसके अलावा गाइस इनकी बॉलिंग सेक्शन में से किसको रखें, क्योंकि बॉलर्स गाइस इनके पास बहुत सारे हैं। तो सबके जवाब गाइस आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। और दिल्ली कैपिटल की तरफ से गाइस हो सकता है आज के मैच में आपको ऋषभ पंत खेलते हुए ना दिखे, क्योंकि इन पे अभी फाइन लगा है, इस वजह से शायद ये आज के मैच में ना खेले। तो अगर ऋषभ पंत आज का मैच नहीं खेलता है तो कौन कप्तानी करेगा और उसकी जगह कौन आने वाला है। तो मुझे ऐसा लग रहा है पृथ्वी शॉ के साथ जैक फ्रेजर हो सकता है आज के मैच में ओपन करे और नंबर तीन पर फिर अभिषेक पोरल आए। वैसे अभिषेक पोरल ओपनिंग पे बहुत अच्छा कर रहा है, तो कॉम्बिनेशन team कैसा बैठाएगी वो कोच पे डिपेंड करेगा या कप्तान पे डिपेंड करेगा। बाकी नंबर तीन पर Shai Hope, Axar Patel, Tristan Stubbs, G Knapp, इसके अलावा रसिक सलाम, कुलदीप यादव, मुकेश कुमार, ईशांत शर्मा, खलील अहमद। तो गाइज इन सारे प्लेयर्स में से आज के मैच के लिए कौन बेस्ट होने वाला है, किसको कप्तान वाइस कप्तान बनाना है, क्या प्लेयर बैटल है, हर चीज पे गाइज अपन बात करेंगे, इसलिए पक्का से लाइक कर देना और इस YouTube channel Sure Expert Support को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं या लाइव स्ट्रीमिंग करूं आपके पास नोटिफिकेशन आए और आप सीधा कनेक्ट हो जाओ। अब देखिए गाइस रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर दिल्ली कैपिटल का जो लास्ट मैच हुआ था ना, इनमें कौन से बॉलर्स ने बॉलिंग करी थी और कब करी थी। तो अगर मैं आरसीबी की बात करूं तो लास्ट मैच में मोहम्मद सिराज, यश दयाल और कैमरॉन ग्रीन, मतलब तीनों फास्ट बॉलर ने अपने कंप्लीट ओवर कराए थे।
और मुझे लग रहा है आज के मैच में भी एक कंप्लीट ओवर कराएंगे, क्योंकि इस वाले पिच पे फास्ट बॉलर कहीं ना कहीं इफेक्टिव होते हैं। और रिमेनिंग ओवर जो कराएंगे वो स्वप्निल सिंह, करण शर्मा, लोकी फर्ग्यूसन और विल जैक्स कराएंगे। और जो डेथ की बॉलिंग है ना 15 से 20 ओवर वाली, वो कराएंगे मोहम्मद सिराज, यश दयाल और लोकी फर्ग्यूसन। इसके अलावा अगर दिल्ली कैपिटल की बात करूं तो कंप्लीट ओवर करा रहे हैं खलील अहमद और कुलदीप यादव। इन्होंने अपने लास्ट मैच में कंप्लीट ओवर डाले थे और ये दोनों गाइज आज के मैच में भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। क्यों होने वाले हैं मैं अभी आपको रिकॉर्ड दिखाऊंगा तब आपको पता लगेगा। रिमेनिंग ओवर ईशांत शर्मा, मुकेश कुमार, अक्षर पटेल, रसिक सलाम और डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं रसिक सलाम, कुलदीप यादव, मुकेश कुमार। अब सबसे बड़ा कंफ्यूजन है कि गई दोनों ही टीमों के पास इतने सारे बॉलर्स हैं, तो आज के मैच में कौन से बॉलर आपको पिक करके चलना है। इसके अलावा गाइज आपको बता दूं दिल्ली कैपिटल की तरफ से दो प्लेयर ऐसे हैं जो खास तौर से गाइज इस मैदान पे काफी अच्छा करते हैं, तो अगर आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की team बना रहे हो तो उन दो प्लेयर्स को तो डेफिनेटली रख लेना, अदरवाइज फिर विनिंग मिस हो जाएगी। और इतने सारे बॉलर्स में से गाइज जो बॉलर्स मैं आपको पिक करके दूंगा वो थोड़ा सा आपको डेटा एनालाइज करके दूंगा, इसलिए बॉलिंग का सिलेक्शन भी ध्यान से करना है। और साथ में आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की दो team दूंगा जिससे आप लास्ट मैचों की जैसे इस मैच में भी इजीली विनिंग कर पाएंगे। अब चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु का गाइज मैं अगर पिच रिपोर्ट आपको बताऊं तो चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु का जो ग्राउंड है गाइज वो काफी छोटा ग्राउंड है। यहाँ पे चौके छक्के काफी इजीली बन जाते हैं। बैटिंग पिच गाइज यहाँ पे जनरली देखने को मिला है और जितने फास्ट बॉलर्स रहते हैं वो यहाँ पे काफी खुश रहते हैं क्योंकि उनको विकेट्स अच्छे मिलते हैं और थोड़ा बहुत बॉलर्स, फास्ट स्पिन बॉलर्स को भी मदद मिलती है। इस वाले वेन्यू पर गाइज अभी तक 160 मैचेस हो चुके हैं टी ट्वेंटी के, जिसमें से जिस team ने पहले बैटिंग की उसने 71, जिसने सेकंड बैटिंग की उसने 87 और एवरेज स्कोर आपके सामने 195 का है। तो मुझे ऐसा लग रहा है अगर आज के मैच में आरसीबी अगर पहले बैट करता है तो 200 प्लस बनने वाला है, ऐसा मुझे लग रहा है। और साथ में गाइस देखिए मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, ये आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। यहाँ पे गाइस मैं हर मैच की टॉस के बाद बिल्कुल फ्री team प्रोवाइड करता हूँ और अभी तक जितनी team मैंने दी है उनमें लगभग मोस्टली मैचेस में अपन ने अच्छी विनिंग की है। और वो team गाइज आपको बता दूं टॉस के बाद मैं खुद प्रोवाइड करता हूं, मेरे खुद के द्वारा बनाई हुई होती है, इसलिए मेरे Telegram channel Sure Expert Support को पक्का ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में आपको टॉप पे एक लिंक दिखेगा पिन किया हुआ, बस उस लिंक पे आप क्लिक करिए, सीधा आपको वो मेरे टेलीग्राम चैनल पे लेके आएगा। वहां पे ज्वाइन का बटन है, जाके दबा देना। फ्री में ज्वाइन होता है, कोई चार्ज नहीं है। तो पक्का से गाइज आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले।
अब गाइस देखिए चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में अभी तक जितने मैचेस हुए ना, लास्ट तीन मैच, कैसा स्कोर बना। 2 अप्रैल 2024 को मैच हुआ था लखनऊ सुपर जायंट्स और आरसीबी के बीच। एलएसजी ने गाइस पहले बैट किया, 181 बनाए, आरसीबी 153 पे ऑल आउट हो गया था। और इस वाले मैच में पेसर्स को 10 विकेट मिले थे, स्पिनर्स को 3। इसके बाद 15 अप्रैल 2024 को गाइस यहाँ पे काफी बड़ा मैच हुआ और काफी हाई स्कोरिंग वाला। एसआरएच ने बनाए 287, आरसीबी दो सौ बासठ ही बना पाया। और इस वाले मैच में भी पेसर्स को 7, स्पिनर्स को 2 विकेट मिले। और अभी जो लास्ट मैच हुआ है वो हुआ था 4 मई 2024 को गुजरात टाइटंस और आरसीबी के बीच। गुजरात टाइटंस को आरसीबी ने एक सौ सैंतालीस रन पे ऑल आउट कर दिया और आरसीबी ने एक सौ बावन बना लिए। इस वाले मैच में भी पेसर्स को 11, स्पिनर्स को 3 विकेट मिले। तो अगर गाइज आप लास्ट 3 मैचों को देखोगे ना तो ज्यादा बड़ा स्कोर बन नहीं रहा और फर्स्ट इनिंग में विकेट्स भी काफी गिर रहे और विकेट्स किसको मिल रहे हैं? ज्यादा फास्ट बॉलर को, स्पिनर्स को उतने ज्यादा विकेट मिल नहीं रहे। तो आज के मैच में गाइस कुछ प्लेयर मैं बताऊंगा जो खास तौर से इस मैदान पे अच्छा करते हैं और कुछ बॉलर बताऊंगा जिससे आपको आज के मैच की team कॉम्बिनेशन बनाने में आसानी रहेगी। इसलिए आप कंप्लीट वीडियो देखोगे तो आपको सब समझ में आएगा, बीच में स्किप करोगे तो फिर गलत कर दोगे। और इस वीडियो पे गाइस जो लाइक का टारगेट दिया है वो आपको कंप्लीट कराना है, पक्का से लाइक करना है, किसी को भी मिस नहीं करना। इसके अलावा guys My11Circle app पे गाइस आज के मैच में भी आप मेगा ग्रैंड लीग में 1 करोड़ रुपए विन कर सकते हैं। तो आज का जो मैच है आरसीबी वर्सेस डीसी का, इस वाले मैच में गाइस अगर आप मेगा ग्रैंड लीग खेलने की सोच रहे हो तो मैं आपको बोलूंगा My11Circle app पे खेले, क्योंकि यहाँ पे गाइस अदर ऐप के कंपैरिजन में कंपटीशन आपको कम देखने को मिलेगा और यहाँ पे विनिंग भी आसानी से हो जाती है। तो इसी वीडियो के गाइस डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में मैंने टॉप पे लिंक पिन किया हुआ है, बस उस लिंक पे आप क्लिक करिए, ऐप को डाउनलोड करिए। डाउनलोड करते ही आपको पंद्रह सौ रुपए का बोनस मिलेगा और साथ में मेगा ग्रैंड लीग आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। और गाइस देखिए जब आप यहाँ पे डिपॉजिट करो ना अपना पहला, आप अपना पहला डिपॉजिट मारो तो एक कोड जरूर डाल देना। कोड क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, एक्सपर्ट तेईस, E X P E R T तेईस। एक्सपर्ट तेईस कोड डालने से गाइस क्या होगा कि जितना आप डिपॉजिट करोगे ना उसको ट्वेंटी परसेंट आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। मान लो आपने किया दो सौ रुपए का डिपॉजिट तो दो सौ चालीस, पांच सौ किया तो छह सौ, हजार किया तो बारह सौ। इसलिए गाइस अपना पहला डिपॉजिट करते समय ये कोड जरूर डालना एक्सपर्ट तेईस, ताकि आपको बेनिफिट मिलेगा ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश। तो जो भी भाई डिपॉजिट करे इस कोड को गाइस जरूर से याद करना अपने पहले डिपॉजिट के टाइम पर।
और साथ में गाइस इस यूट्यूब चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना, Sure Expert Support YouTube channel को, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं या जब भी लाइव स्ट्रीमिंग करूं आपके पास नोटिफिकेशन आए और आप सीधा क्वालिटी इंफॉर्मेशन के साथ कनेक्ट हो जाए। और साथ में मेरा Telegram channel Sure Expert Support को भी पक्का ज्वाइन करना, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन comment पे लिंक दिया हुआ है, बस क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री में ज्वाइन होता है, कोई चार्ज नहीं है, पक्का से ज्वाइन कर लेना। But guys My11Circle app पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब सबसे बड़ा पॉइंट आता है कि आज के मैच में भाई विकेट कीपर सेक्शन में किसको रखें। अगर मैं आरसीबी की बात करूं तो नाम आता है दिनेश कार्तिक का। दिनेश कार्तिक की अगर आप लास्ट तीन मैचों की परफॉर्मेंस देखोगे ना तो 18 20 ऐसे रन बना रहा है, लास्ट तीन मैचों में बनाए 18 21 11। और सामने वाली team डीसी के अगेंस्ट एवरेज देखोगे तो 18 का है, और इस मैदान पे अगर एवरेज देखोगे तो 21 का है। तो एवरेज ठीक ठाक है, दिनेश कार्तिक की फॉर्म भी ठीक ठाक है। इसके अलावा ऋषभ पंत का एवरेज बहुत अच्छा है, इस मैदान पे 53 का है, पर दिक्कत क्या है कि पता नहीं आज का मैच खेलेगा या नहीं खेलेगा। मेरे हिसाब से ये शायद ही खेले, अगर खेलता है तो ले लेना। इसके अलावा अभिषेक पोरल जो कि ओपन करेगा, अभी गजब फॉर्म में चल रहा है गाइस, हर मैच पे रन बना रहा है, लेफ्ट हैंडेड बैटर है, लास्ट तीन मैचों में बनाए पैंसठ अठारह छत्तीस। और शाई होप जो कि नंबर तीन पे खेल सकता है, लास्ट तीन मैचों में एक छह इकतालीस। तो आज के मैच के लिए देखिए सबसे बढ़िया पिक है अभिषेक पोरल। वैसे तो सबसे बढ़िया ऋषभ पंत थे, बट इनका खेलना डाउटफुल है, अगर खेलता है तो रखेंगे, नहीं खेलेगा तो अपन कैसे रखेंगे। तो अभिषेक पोरल डेफिनेटली। और दूसरा प्लेयर दिनेश कार्तिक को भी आप यूज कर सकते हो। तो आज के मैच के लिए मैंने दो team बनाई है, दोनों में आपको दिखाऊंगा कैसे आपको अभिषेक पोरल को यूज करना है और कैसे दिनेश कार्तिक। अभी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं। इसके अलावा आरसीबी के अगर मैं बैटिंग सेक्शन की बात करूं तो गाइस मैंने दो प्लेयर आपकी पंट प्लेयर लिस्ट में डाले थे। कौन कौन से? विराट कोहली और फाफ डु प्लेसिस। अगर आरसीबी आज के मैच में पहले बैट करता है तो ये दोनों धमाकेदार शुरुआत कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का रिकॉर्ड इस मैदान पे बहुत अच्छा है। विराट कोहली ओपन करेगा, फाफ डु प्लेसिस भी ओपन करेगा और दोनों की फॉर्म भी गाइस गजब चल रही है। इस मैदान पे विराट का रिकॉर्ड है 42 का एवरेज, डीसी के अगेंस्ट 30 का एवरेज, और लास्ट तीन मैचों में आप रन देखें 92, 42, 70। और वहीं फाफ डु प्लेसिस की बात करूं भाई, इस मैदान पे 48 का एवरेज, सामने वाली team डीसी के अगेंस्ट 28 का एवरेज और लास्ट तीन मैचों में 9, चौसठ, चौबीस। तो मेरे अकॉर्डिंग आज के मैच में विराट और फाफ ये तो आपकी team में होने ही चाहिए, चाहे आरसीबी पहले बैट करे या सेकंड बैट करे, रखना पड़ेगा। हो सकता है फ्लॉप हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, बट रखना पड़ेगा। रजत पाटीदार नंबर चार पे खेलेगा गाइस, ये भी अब काफी अच्छी फॉर्म पकड़ चुका है और लास्ट तीन मैचों में दो हाफ सेंचुरी है और बहुत तेज खेलता है भाई, पचपन पचास। इस मैदान पे पांच मैच इकसठ रन, डीसी के अगेंस्ट एक मैच इकतीस रन और महिपाल लोमरोड इस मैदान पे 20 का एवरेज, सामने वाली टीम के अगेंस्ट 27 का एवरेज। तो लोमरोड को तो गाइस मैं शायद ना रखूं, पर आरसीबी के तीन प्लेयर आज के मेरी टीम में होंगे, विराट, फाफ और रजत, तीनों को रखना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट पिक है, डेफिनेटली रख लेना। इसके बाद दिल्ली कैपिटल की अगर मैं बैटिंग सेक्शन की बात करूं तो दिल्ली कैपिटल की तरफ से देखिए पृथ्वी शाह हो सकता है ओपन करे, बाकी फॉर्म बहुत खराब चल रहा है पृथ्वी शाह का। और इस मैदान पर भी इसने दो मैच खेले, केवल 28 रन बनाए। और आरसीबी के अगेंस्ट एवरेज आप देखिए 20 का ही है, लास्ट तीन मैचों में 13, 11, 16। पर ट्राइस्टन स्टब्स गाइस काफी अच्छी बैटिंग कर रहा है, इनका ओवरसीज प्लेयर है और हर मैच में रन बना रहा है जब भी मौका मिले। और लास्ट तीन मैचों में इकतालीस, चार, अड़तालीस। और जैक फ्रेजर तो भाई जिस अंदाज में खेलता है ना, रोकना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अगर ये छह ओवर में टिक गया ना तो छह ओवर में गाइस अपना गेम खत्म कर जाता है। लास्ट तीन मैचों में चौरासी, पचास, बारह। तो गाइस डीसी की तरफ से आपको दो बैट्समैन अपनी टीम में लेके आने हैं, कौन कौन से, एक तो जैक फ्रेजर डेफिनेटली रखना है और दूसरा ट्रिस्टन स्टब्स। दोनों मेरे हिसाब से आज के मैच में इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली लेके आना। पृथ्वी शाह अगर खेलता है तो आप ग्रैंड लीग में रखिए, स्मॉल लीग के लिए उतना ज्यादा बेटर पिक नहीं है। इसके बाद गाइस बात आती है ऑलराउंडर सेक्शन की। आरसीबी के अगर आप ऑलराउंडर्स देखोगे तो सबसे बड़ा कंफ्यूजन है विल जैक्स का। विल जैक्स के भी लास्ट दो मैचों से रन निकल नहीं रहे, दो मैचों में मिला के तेरह रन बनाए और इस मैदान पे अभी दो मैच खेले आठ ही रन बनाए। तो थोड़ा सा क्या है ये वाला मैदान इसको सूट कम कर रहा है। और वहीं अगर कैमरॉन ग्रीन की बात करूं, ये काफी अच्छा कर रहा है और फॉर्म में आ चुका है, टीम का फास्ट बॉलर है। लास्ट मैच में 46, उससे पहले एक विकेट, बट इस मैदान पे रन कम बनाता है बट थोड़े बहुत विकेट निकाल के ले जाता है। और स्वप्निल सिंह गाइस काफी अच्छा कर रहा है, लास्ट तीन मैचों में अब तक तीन विकेट ले जा चुका है। बट गाइस मुझे ऐसा लग रहा है, गट फीलिंग आ रही है कि आज के मैच में विल जैक्स का बल्ला चल सकता है, हाई पॉसिबिलिटी लग रही है। और साथ में कैमरॉन ग्रीन, ये दोनों गाइस मुझे ऐसा लग रहा है आपको रखनी चाहिए आज के मैच में। और स्वप्निल सिंह को भी लेना चाहो ले सकते हो, बट अगर आप स्वप्निल सिंह को रखोगे तो फिर एक बॉलर ड्रॉप करना पड़ेगा। कौन सा बॉलर है अभी आगे बता दूंगा जब बॉलिंग सेक्शन में अपन चलने वाले हैं। दिल्ली कैपिटल की तरफ से देखिए दो ऑलराउंडर है, एक तो अक्षर पटेल और एक जी नैप। अक्षर पटेल को तो गाइस मैं डेफिनेटली बैक करूंगा क्योंकि ये अपने कंप्लीट ओवर भी करता है, बैटिंग भी करता है। लास्ट मैच में भी पंद्रह रन एक विकेट, उससे पहले भी पंद्रह रन दो विकेट, साथ में ग्यारह रन। और अगर इस मैदान पे भी आप देखोगे आठ मैचों में नौ विकेट है। और जिस तरीके के गाइस आरसीबी के प्लेयर है ना, सारे हिटर है, तो मुझे लग रहा है अक्षर पटेल कहीं ना कहीं एक दो विकेट निकाल ही लेगा। और रिकॉर्ड भी अच्छा है इसका आरसीबी के अगेंस्ट अठारह मैच उन्नीस विकेट। और जीन ऐप को गाइज आप डेफिनेटली ग्रैंड लीग में यूज कर सकते हैं, जो भाई मेगा ग्रैंड लीग खेल रहा है My11Circle ऐप पे, तो वहां पे जीन ऐप को यूज करिए, एक बढ़िया पिक है। बाकी अक्षर पटेल डेफिनेटली लेके आइए, काफी अच्छा प्लेयर होने वाला है।
अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है बॉलिंग सेक्शन। बॉलिंग सेक्शन को गाइस मैं हाईली वेटेज देता हूं क्योंकि आपने एक बॉलर भी ऐसा पिक कर लिया जिसने विकेट नहीं निकाले या ऐसा प्लेयर मिस कर दिया जो काफी विकेट निकाल गया, आपकी रैंक चल जाएगी। तो आरसीबी के गाइस कुछ बॉलर बता रहा हूं, डेफिनेटली रखना। पहला सिराज, सिराज फास्ट बॉलर है और सिराज गाइस कहीं ना कहीं अब फॉर्म में आता हुआ दिख रहा है। लास्ट तीन मैचों में अब तक छह विकेट ले जा चुका है और सिराज जब चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में खेलता है और अच्छा हो जाता है। इस मैदान पे उन्नीस मैच चौबीस विकेट है और डीसी के अगेंस्ट आठ मैच ग्यारह विकेट है। यश दयाल की बात करूं, फास्ट बॉलर है, इस मैदान पे जितने मैच खेले उतने ही विकेट मिले, बराबर का मामला है। करण शर्मा जिसको लास्ट मैच में दो विकेट, उससे पहले एक विकेट और इस मैदान पे सात मैच खेले बारह विकेट है। तो करण शर्मा और सिराज ये दोनों गाइज इस मैदान पे काफी अच्छा करते हैं, तो एक बढ़िया बॉलर है। और लोकी फर्ग्यूसन को भी लास्ट मैच में दो विकेट मिले थे तो अच्छी बॉलिंग कराई थी। तो आज के मैच में गाइज मैं आपको रैंकिंग दे देता हूं। सिराज मेरे अकॉर्डिंग सबसे अच्छा बॉलर है पहले नंबर पे, दूसरा है करण शर्मा दूस-, तीस, दूसरे नंबर पे, थर्ड पे है फर्ग्यूसन। अब या तो आप इन तीनों को रख लो और अगर आप दो लेना चाहते हो आप दो ले लो, आपको जितनी नीड है उस अकॉर्डिंग बॉलर्स को पिक कर लो। रैंकिंग मैंने बता दी है, रैंकिंग के अकॉर्डिंग आप डेफिनेटली लेके आ सकते हो। दिल्ली कैपिटल के पास भी गाइस काफी अच्छे बॉलर है, जिसमें मैंने एक बॉलर्स को अपनी पंट प्लेयर की लिस्ट में भी डाला था जिसका नाम है खलील अहमद। खलील अहमद का रिकॉर्ड गाइस अच्छा रहता है इस जब आरसीबी के अगेंस्ट खेलता है, तीन मैच पांच विकेट है और इस मैदान पे एक मैच खेला हुआ भी है, तीन विकेट लिए और अभी लास्ट मैच में ही दो विकेट लेके आ रहा है। कुलदीप यादव का भी रिकॉर्ड गाइस ठीक ठाक रहता है इस मैदान पे, चार मैच चार विकेट, सामने वाली टीम के अगेंस्ट सात मैच छह विकेट और लास्ट तीन मैचों में दो विकेट। रसिक सलाम को हर मैच में गाइस एक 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 विकेट मिल रहा है, ठीक ठाक बॉलिंग आ रही है। ईशांत शर्मा, इसका रिकॉर्ड इतना कोई खास नहीं है इस मैदान पे, पांच मैच तीन विकेट, आरसीबी के अगेंस्ट पंद्रह मैच बारह विकेट है। और मुकेश कुमार तो गई डेफिनेटली पिक करने वाला बॉलर है क्योंकि डेथ में बॉलिंग करता है, पंद्रह से बीस ओवर्स में विकेट निकाल के देता है और लास्ट तीन मैचों में अब तक छह विकेट है। तो अगर यहाँ पे मैं रैंकिंग दूं तो सबसे पहला खलील अहमद फर्स्ट रैंक पे रखूंगा, सबसे अच्छा बॉलर है आज के मैच के पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा मुकेश कुमार, ये दोनों फास्ट बॉलर तो कहीं ना कहीं बेटर है। और अगर आप तीसरा भी रख रहे हो तो फिर आप कुलदीप यादव को रख सकते हो। बाकी अगर इस पिच पर बहुत ज्यादा स्पिनर्स को मदद रहा वो मैं आपको बता दूंगा, टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा कैसा पिच है। बाकी ये दो बॉलर अच्छे हैं, खलील अहमद और मुकेश कुमार आज के मैच के अकॉर्डिंग। बाकी कुलदीप यादव को लेना हो ले सकते हो। आरसीबी की तरफ से आज के मैच में इंपैक्ट प्लेयर कौन-कौन हो सकते हैं? अनुज रावत, सुयश प्रभुदेसाई, विशक विजय कुमार और मयंक डागर। इनमें से कोई भी खेले मत रखना, केवल एक विशक विजय कुमार अगर लाइनअप में दिखे तो रख लेना। इस मैदान पे आठ मैच दस विकेट है तो आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो। जीएल के लिए एक बेटर पिक हो सकता है, डेफिनेटली आप रख सकते हो। दिल्ली कैपिटल की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर है प्रवीण दुबे, ललित यादव है, सुमित कुमार है और कुमार कुशगर है। कोई भी अच्छा नहीं है, अगर इनमें से कोई भी प्लेइंग इलेवन में भी आता है ना तो भी मत रखना, मेरे अकॉर्डिंग बेटर नहीं है, मत लीजिएगा।
अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि आज के मैच में प्लेयर बैटल कैसा है, मतलब आज के जो मैच के प्लेयर है वो कौन से बॉलर्स के अगेंस्ट में स्ट्रगल कर सकते हैं। तो सबसे पहले फाफ डु प्लेसिस का बता दूं, थोड़ा सा अक्षर पटेल के अगेंस्ट में स्ट्रगल है। अक्षर पटेल के अगेंस्ट पे तीन बार आउट हो चुका है, पर मुझे ऐसा लग रहा है फाफ जब बॉलिंग करेगा और जब अक्षर आएगा तब तक तो ये अपने रन बना चुका होगा। दिनेश कार्तिक को भी अक्षर पटेल दो बार, ईशांत शर्मा दो बार आउट कर चुका है। ऋषभ पंत शायद खेले नहीं, खेलता है तो सिराज परेशान करता है, और पृथ्वी शाह को तो सिराज और लोकी फर्ग्यूसन दोनों ही फास्ट बॉलर परेशान करते हैं, और दोनों ही जब वो बैटिंग पे होगा तब दोनों बॉलर होने वाले हैं। तो यहां पर तीन बार, यहां पे दो बार, सिराज तीन बार, फर्ग्यूसन दो बार। तो पृथ्वी शाह तो मुझे डाउटफुल प्लेयर लग रहा है आज के मैच के लिए। आरसीबी गाइस क्या आज के मैच में कोई चेंज करेगा? कर सकता है। अगर वो लोकी फर्ग्यूसन को बाहर करता है तो वो मैक्सवेल को बैक करेगा, बट मैक्सवेल का जिस तरीके का गाइस आईपीएल गया है मुझे तो नहीं लगता ये अभी बैक करेगा, और हो सकता है अगले सीजन में आपको शायद मैक्सवेल आरसीबी की तरफ से रिलीज भी कर दिया जाए, क्योंकि इतनी दिन तक कोई ढो नहीं सकता किसी प्लेयर को। कंटिन्यू मौका दे रहे हैं बट ये कंटिन्यू फ्लॉप हो रहा है। इसके अलावा और कोई प्लेयर यहाँ पे है नहीं, मेरे को लगता नहीं है, क्योंकि आरसीबी अब काफी अच्छा कर रही है, लास्ट तीन चार मैच से विन कर रही है, तो प्लेइंग इलेवन में चेंज करने की जरूरत नहीं है आरसीबी को। दिल्ली कैपिटल की तरफ से हो सकता है डेविड वार्नर आज के मैच में आपको खेलते हुए दिखे ओपनिंग स्लॉट पे, क्योंकि कहीं ना कहीं वो भी एक अच्छा पिक हो सकता है वार्नर, क्योंकि वार्नर का इस मैदान पे भी एवरेज आप देखिए 59 का है और आरसीबी के अगेंस्ट 52 का है, तो ये एवरेज देखकर ये टीम में रख सकते हैं। और अगर आज के मैच में वार्नर खेलता है तो आप डेफिनेटली टीम में रखना, एक अच्छा रिकॉर्ड है उसका इस मैदान पे और आरसीबी के अगेंस्ट। इसके अलावा गाइस देखिए और प्लेयर मुझे नहीं लगता यहाँ पे कोई बदलाव होगा, एक ऋषभ पंत की जगह कोई और प्लेयर आ सकता है। आज के मैच के लिए गाइस मैंने आप लोगों के लिए दो टीम बनाई है, दोनों टीम आपको दिखा देता हूं। उससे पहले गाइस अगर आपने इस वीडियो पे जो लाइक का टारगेट दिया है ना, वो गाइस अपने दिल से आपको लाइक करना है। और दूसरा गाइस इस sure expert support YouTube channel को पक्का से आपको सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना है, क्योंकि बहुत सारे भाइयों के मैसेज आते हैं कि भाई आप जब वीडियो अपलोड करते हो या लाइव स्ट्रीमिंग करते हो हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आता, तो वो तभी आएगा जब आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ होगा और बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस किया हुआ होगा। और अभी गाइज मैं आगे आपको कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन बताऊंगा और आपसे एक प्रश्न पूछूंगा, अगर उसका जवाब सही दे देते हो तो आप उसमें भी प्राइज विन कर सकते हो। अब क्या टीम बनाई है दिखा देता हूं। विकेट कीपर में अभिषेक पोरल को मैंने यहां पे रखा है। बैटिंग सेक्शन में Virat Kohli, Faf du Plessis, Rajat Patidar, तीनों को रख लिया भाई। ये तीनों की जुगलबंदी बहुत डेंजरस है। इसके अलावा जैक फ्रेजर और ट्राइस्टन स्टब जो डीसी की तरफ से मोस्टली मैचों में रन बना रहे हैं, दोनों को रखा है।
ऑलराउंडर में अक्षर पटेल, कैमरॉन ग्रीन और Will Jacks. Will Jacks के गाइस मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूं, मुझे लग रहा है अच्छा कर सकता है आज के मैच में, पॉसिबिलिटी है। और बॉलिंग सेक्शन में मोहम्मद सिराज और खलील अहमद, ये दोनों को मैंने रखा है। अब आप क्या कर सकते हो, Will Jacks को अगर नहीं लेना चाहते तो यहाँ पे स्वप्निल सिंह को ले सकते हो, वो भी काफी अच्छी बॉलिंग करा रहा है। या फिर आप मुकेश कुमार को लीजिए, मुकेश कुमार मेरे अकॉर्डिंग काफी अच्छा पिक है, अच्छे विकेट निकाल के देता है हर मैच में। तो गाइस दूसरी team भी मैंने आपके लिए बनाई है। अब देखिए गाइस दूसरी team में मैंने क्या करा है, ये थोड़ी सी हाईली रिस्की है और स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग में जो रिस्की team के साथ जाना चाहता है, क्योंकि बहुत से भाइयों के मैसेज आते हैं कि भाई आप सेफ team देते हो, थोड़ा ऐसा दिया करो जो थोड़ी रिस्की हो जिससे हम जीत पाए, क्योंकि सेफ team के साथ अभी जिस तरीके का कॉम्पिटिशन है जीतना बहुत मुश्किल, ठीक है। तो यहां पर मैं आप क्या करिए, दिनेश कार्तिक को रखिए, फिर पोरल को ड्रॉप करिए, विराट फाफ डु प्लेसिस को ड्रॉप कर दिया, रजत पाटीदार जैक फ्रेजर को रखा है, ट्राइस्टन स्टब्स को भी ड्रॉप कर दिया, स्टब्स ड्रॉप है, फाफ ड्रॉप है। यहाँ पे Axar Patel, Cameron Green, Will Jacks की जगह स्वप्निल सिंह को लेके आया हूं, क्योंकि Will Jacks को अगर आप इस फॉर्म के बेस पे ड्रॉप करते हो तो फिर स्वप्निल सिंह आएगा। यहाँ पे कुलदीप यादव, मुकेश कुमार और रसिक दर सलाम, ये तीन बॉलर ऐसे हैं जो अगर आपने ये अच्छा करते हो और ये अगर आपके team में है तो जीएल में फोकस करेंगे आपके लिए अच्छा, आपको रैंक ऊपर लेके आएंगे। मुकेश कुमार, रसिक दर सलाम, कुलदीप यादव और यहाँ पे करण शर्मा जिसको कम लोग पिक करेंगे मेरे अकॉर्डिंग। तो ये चार बॉलर ऐसे हैं जिनको कम लोग लेके आएंगे। कुलदीप यादव को फिर भी लिया है पर बाकी को कम रखेंगे। तो ये team भी गाइज आप यूज कर सकते हो अपनी ग्रैंड लीग की team में। आज के मैच में कप्तान वाइस कप्तान के लिए चॉइस देखिए, विराट कोहली सबसे अच्छी चॉइस है कैप्टन से कि फाफ को बना सकते हो आप, और वीसी अगर बनाना हो वाइस कैप्टन तो आप उसमें कर सकते हो यहाँ पे जैक फ्रेजर को या फिर कैमरॉन ग्रीन को। बाकी मैं फाइनली किसको बनाऊंगा वो जब टॉस हो जाएगा आपको Telegram sure expert support channel पे पता लग जाएगा, आप वहां पे जुड़े रहना, ठीक है। तो RCB versus DC IPL match prediction detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का प्रश्न है, कौन सा बैट्समैन आज के मैच में सबसे ज्यादा रन बनाएगा? जिनको आंसर देने की इच्छा है वो comment सेक्शन में अपना आंसर दे सकता है। आरसीबी वर्सेस डीसी आपको जरूर लिखना है। और गाइस देखिए हर मैच में मैं लाइव स्ट्रीमिंग करता हूँ शाम को, तो आप जुड़ जाया करो और उससे आप तभी जुड़ पाओगे जब आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ हो, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस किया हो, इसलिए पक्का से जुड़ जाया करो, कोई मिस मत किया करो। और साथ में इस यूट्यूब चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर देना और ऐसे ही प्यार देते रहना, लाइक कर देना और गाइज ऐसे ही वीडियो देखते रहो, ठीक है भाइयों। आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार।